आज में एक ऐसा कैनल आपको दिखाऊंगा यह मेरा कोई नहीं इस टॉपिक पर वीडियो बनाने का वट मैंने काफी वीडियो पहले कैनल पर किये हैं कि एक कैनल का सेटप कैसा होना चाहिए तो आज मैं विवेद भाई के पास आया हूँ बनसल कुतिर करके विवेद भाई का कैनल है दिली में तो इनों का डिजाइन में देखा को मुझे बहुत पसंद आया जैसे अगर आपके पास कम डॉग हैं आपको तीन चार डॉग रखने हैं दो तीन चार डॉग के लिए जो ए और जो सबसे अच्छा मुझे लगा आप इस वीडियो में पूरे बने रहें आपको पूरा वीडियो कैनल देखने को मिलेगा पर जो मुझे इसमें अच्छा लगा और अच्छा ये लगा कि बिल्कुल भी किसी तरह की स्मैल नहीं है और इनों ने जो डिजाइन किया है कही जो किसी तरह को किस गंदा नहीं है जो बहुत अच्छे और चोटा कैनल कैसा होता किस तरह कर दिखाए क्या चीज है थाए फ्रेंग्स मैं आपको एक चीज बताना जाता हूं मेरे लिए एक डॉक के नहीं है बेसिकली जो मैंने बना रखा है ये मेरे डॉक्स की रहने की चीज है उनको रेस करने के लिए अधरवाइस आप कोई भी एक्सरसाइज के अंदर तो और वेसली नहीं करा सकते बहार मैं डॉस्टियल एडिया में मेरी यहां पर कोई किसी चीज के लिए मना नहीं करता मैं बहार अपने डॉक्स को एक्सरसाइज पूरी करा के आता हूं उनको ट्रेणिंग भी करा के आता हूं यहां पर पार्क से उनके अंदर रनिंग भी करा के आता हूं गेंब एक्सरसाइज बारो रही है उसके बाद इदर आक के इनको रेस करने हैं तो बेसीकली आपको इनको एक नेचुरल जो में चीजेचे चाहिए जो हवा चाहिए तो आपके हमेशा डोग मेंटेन रहेंगे यह मेरा मानना है बाकी मैं इसी के ऊपर बोलना नहीं चाहता है तो बेसिकली क्या है मैंने इदर शे डॉक्स का सेट अप सा बना रखा है जिसके अंदर मैंने एक डीप फ्रीजर भी रखा हुआ है जहां पर मैं इनका थोड़ा बड जूड़ा यह बना रखा यह वह 6 x 6 का एक रूम बना रखा यह बना रखा है इसके एक कह रखैल कर जैसे फर्स्थ वाले में क्या-क्या थैस्तार्टिंग में सब्सक्राइब यहां पर लगा रखे हैं और यह से किनल में जो आपने नीचे से फ्लोरिंग की हुए किस तीज की फ्लोरिंग इसलिए करी है बेसिकली मैंने इनका प्रॉपर ड्रेने सिस्टम बना रखा है कि अगर जैसे यूरीन यहां पर बाइचांस कर देते हैं वैसे मेरे डॉक करते नही उर्यां करते तो वै जमीन के अंदर जाता तो वैसम के थोड़ी बट रहती थोड़ी आ अथि आलोंग से की आपका सारा द्रेने सिस्टम में जाए तो यह जो है कि मैंने वैलपिंग इनने व्हां ठेले हैं मैंने इनका जो वैल्तु समाने के इंग कि बच्छों को स्पेस कम चार बच्चे हैं बहुत चोटे इस दिन के तो उनको जादा स्पेस नहीं चीए तो इसके अंदर बहुत एजली खेल सकते हैं जो मेरे पास भाईया रहते हैं वो यह पर इस हो जाते हैं जैसे पपीज भी गहरा हुए तो यहां पर क्या होता है कि रात की रात पूरा जमर जी अगर कोई भी इसू तो वह इसली देख सकते हैं जो अपनी आखों से पता भी चले जो पर्मानेंट यहां पर रहेगा ना अगर आपकी आख भी लग जाए अगर कोई बच्चा दूसरे बच्चे को पकड़ रहा है या बायचांस वो पॉटी कर दे कुछ भी कर दे तो वहा होने का सब बड़ा रीजन यही रहता है कि हम कहीं हों से जाकर सोचते हैं यही देर के लिए गाए और सारी चीजे हो जाएंगी पीक रहना बहुत ज़रूरी होता से हमेशा पारवो में चलबट ओग जो फ्लोरिंग जैंच की जो फ्लोरिंग यह बेसिकली प्लास्चिक मैच होते हैं एसली अवेलेबल होते हैं मार्केट में भी एमेजॉन वी गराप हर जगा मिल जाते हैं यह तरह की रोट्स इसले लगाई मैंने कोई जाली लिगारा लगा तो मैंने यह इसलिए लगवाई कि इसके उपर दात वह इसली नहीं पसाता कोई बच्छा और आपने इसके हाइट किसा रखा है हाइट मैंने राउंड 6 feet ही रखा है 6 feet हाँ 6 by 6 6 by 6 से कम्टीट कोई 6 by 6 by 7 भी होगा थोड़ा उपर भी होगा बट 6 by 6 अलमोस तरह की जोई और ड्रेने सब्सारे सारे के अरे केनल में अलग ड्रेने से समय और वह डिरेक्ट बहार नाली के अंदर कनेक्ट है एक AC मेंने लगाया हुआ है दो पंखे लगाया हुआ है एक्जॉस लगवाया हुआ है मैं फिर भी अगर कोई इस्यू होता है चोटे पपीज है एक कूलर अलग से रखा हुआ है कि इन तक ही हवा पोचे उतना सा कूलर भी लगा रखा है जैसे अब और हवा की ज़रतों और गर्मी हो जाए तो मैं फराटा भी अपने साथ रखता हूं कि बच्चों की तरफ मूं करके किसी भी डिरेक्शन में वहा लगा तो उनको हवा मिलती रहे की लाइट भी जाती है तो मैंने इधर ही एक छोटा इन्वेटर लगाया हुआ है एक बैटरी का की लाइट जाए तो के लिए हवा मिननी चाहिए यह बहुत अच्छी एक इंफॉर्मेशन है और यह जो कैनल का सेट अप का है और यह साधे चीचे आपको यह दिखाई भी जीने और अगर कभी छोटे आपने एक छोटा कैनल सेट अप करना है तो यह डिजाइन भी बहुत अच्छा है इस तरह क यह दो कैनल अप करना है